हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं मोबाइल की कुछ ऐसी सेटिंग्स के बारे में जिससे दोस्तों आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो दोस्तों आप दो से तीन दिन तक चला सकते हो। कौन सी ऐसी हिडन सेटिंग्स है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, इसलिए दोस्तों आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखना है। चाहे दोस्तों आप कोई भी मोबाइल यूज़ करते हैं, कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं, सभी में दोस्तों आप इन सेटिंग्स को अपने मोबाइल में कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपने अपनी मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा वही सेटिंग दोस्तों आपने अपने मोबाइल में करनी है। इसके लिए सबसे पहले आपने नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी बैटरी, इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपने क्लिक करना है। इसके बाद पावर सेविंग मोड की आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी, इस वाले ऑप्शन को सिंपली दोस्तों आपने यहाँ से अनेबल करना है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपने सेटिंग्स को अनेबल कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको बहुत सारी सेटिंग्स भी मैं आपको आगे बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आपके मोबाइल की बैटरी दो से तीन दिन चलने वाली है। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन देखने को मिलती है मोर बैटरी सेटिंग्स, इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों सिंपली आपने क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल जाती है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही होगी ऑप्टिमाइज बैटरी यूज। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर दोस्तों जिस एप्लीकेशन को आप सबसे ज़्यादा यूज करते हो उसको दोस्तों आपने ऑटो ऑप्टिमाइज कर देना है। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों मैं एक एप्लीकेशन को आपको ऑटो ऑप्टिमाइज कर कर दिखाता हूँ। इस तरह से आपने ऑटो ऑप्टिमाइज कर देना है जिससे दोस्तों ये डेली एप्लीकेशन ऑप्टिमाइज होते रहे। इस तरह से आप बहुत सारे एप्लीकेशन को ऑटो ऑप्टिमाइज कर सकते हो। इससे आपकी मोबाइल की बैटरी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाएगी और दोस्तों लंबे समय तक चलेगी। तो इस तरह से दोस्तों आपने इन सेटिंग्स को अपने मोबाइल में करते जाना है। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग्स के बारे में। इसके लिए दोस्तों आपने यहाँ से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन की आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगी, इसको ओपन करना है। यहाँ पर दोस्तों वाइब्रेशन और रिंग इसको आपने ऑफ कर देना है, क्योंकि दोस्तों जब भी आपको कोई यहाँ पर मैसेज आता है या कुछ भी होता है तो वाइब्रेशन होती है जिससे आपके मोबाइल की बैटरी बहुत ज़्यादा खर्च होती है। तो इन सभी सेटिंग्स को दोस्तों आपको अपने मोबाइल में छोटी छोटी सेटिंग्स को कर कर रखना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट सेटिंग्स के बारे में। नेक्स्ट सेटिंग है दोस्तों वो दोस्तों आप सभी के मोबाइल में यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलती है एडिशनल सेटिंग्स में। एडिशनल सेटिंग्स में दोस्तों आपने क्लिक करना है। इसके बाद एक्सेसिबिलिटी की आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाती है, इसमें आपने क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको रिमूव एनिमेशंस की एक ऑप्शन देखने को मिली है, इसको सिंपली आपने यहाँ से अनेबल कर देना है। इस सेटिंग्स को अनेबल करते ही दोस्तों आपके मोबाइल की बैटरी में दोस्तों सभी सेटिंग्स कंप्लीट हो जाएंगी। अब दोस्तों आप अपने मोबाइल को जब यूज़ भी करोगे तो आपका मोबाइल फास्ट भी चलेगा, साथ ही दोस्तों आपके मोबाइल की बैटरी दोस्तों पहले से ज़्यादा चलने वाली है।
आप दोस्तों खुद अपने मोबाइल में इन सभी सेटिंग्स को करने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में बताने वाले हो दोस्तों क्या सेटिंग्स आपने हमको बताई है। तो इन सभी सेटिंग्स को दोस्तों आपने अपने मोबाइल में कर लेना है। तो I hope दोस्तों आज की ये सेटिंग्स आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई होंगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर दोस्तों पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर देना।